हेलो घाईज आज हम सेखने वाले हैं कि सताबशी घृत कैसे बनाते यह फ्रुष्ली सताबरी रूट जिसको हमने अभी ही निकाला है आप देखके सकते हैं ने मिट्टी भी लगी हुए क्षाइब बनाने वाले हैं सतावरी ग्रित तो अभी हम पसली इन रूट को अलग करके रहे हैं फिर हम उसके बाद इनको साफ कर लेंगे यह हम अभी साफ कर रहे हैं यह कर रहे हैं सबसे पहले हम दालेंगे सतावरी की रूस्ट का जो जूस निकाला है इसको बॉइल होने देंगे इसमें बॉइल आने पर हम एड़ करेंगे मिल्क यह है वाटर जो अपन एड़ कर रहे हैं इस वाटर को अपने जो सतावरी ग्राइंड करी थी उस सतावरी का जो एक्स्ट्रेक्ट था उसको पानी में डाल के बॉइल करा जिससे की सतावरी की थोड़ा सा भी जो भी है अपन उसको यूटिलाइज कर ले और वो पानी में आज़े अब हम इसमें आड़ कर रहे हैं प्योड घी जो की 250 ml है सबसे पहले हमने सतावरी का जूस निकाला था 1.5 ग्राम ठीक है उस जूस में हमने एड कर रहा था वन लीटर वाटर वन लीटर मिल्क एंड 250 ग्राम घी यह देखिए इसको कुक होते होते टूहार्स हो चुके हैं बिलकुल लो फ्लेम करना इसको कुप कर रहे हैं अभी एक कुछ ही समय में कम्प्लीट हो जाएगा यह सतावरी घृत अब रेडी हो चुका है अब हम इसको फिल्टर कर लेंगे